ये पन्नी कुछ फट गई है नीचे से। कई बार क्या होता है कि पत्थर कंकर वगैरह ऊपर डाल देते हैं, पाइप डालते हैं, तो इसीलिए ये फट जाती है। और इसके अंदर किसी ने घुसने दे, क्यों घुस गया जो मर गया। क्यों प्लास्टिक बहुत दीवार खड़ी एकदम, और प्लास्टिक इसका बहुत ज़्यादा चिकने टाइप होता है और बाहर निकलने का चांस बहुत कम होता है इसका एक साइड से। और लेवल रखे बाहर निकलने का, ताकि सैंड मिट्टी वगैरह निकालने में आसान रहे और घुसने में आसान रहे। तो ये रैंप बनाया हुआ है, रैंप बोलते हैं एक साइड का रैंप बनाया हुआ है। तो ये दीवारें वगैरह अच्छा है और अच्छा सिस्टम है। अब बोलते हैं कि सीधा पानी लगाएं। पहले किसान क्या करता था, सीधा पानी लगाता था, हाँ, जो पानी क्यारियों से पानी पिलाता था। क्यारियों से पानी पिलाने का और बूंद बूंद से सिंचित खेती करने से क्या फ़ायदा है, तो इसका अलग अलग अंतर है, मैं बता देता हूँ। क्यारियों से पानी कोई भी लगाते हैं खेती के अंदर, तो उससे क्या होता है कि पानी व्यर्थ जाता है, पानी ज़्यादा जाता है, पानी ज़्यादा पानी ख़राब होता है, खरपतवार ज़्यादा करनी पड़ती है किसान को, लेबर ज़्यादा लगती है, उसको पौधे को फिर लड़ाई गड़ाई करना पड़ता है, हर तरह की दिक्कत रहती है। बूंद बूंद से क्या होता है, मिट्टी पोली रहती है, पौधों की जड़ ज़्यादा गहराई तक जाती है। एक क्या होता है कि मिट्टी ऐसी है, बालू मिट्टी मानो, बालू मिट्टी में तो ये केवल बूंद बूंद वाला सिस्टम बिल्कुल सौ परसेंट बिल्कुल सही है। क्योंकि इसीलिए सही है कि पौधे की जड़ एक फुट होती है, मान लिया कुछ पौधा चार इंच का होता है, दो दो इंच तक जड़ जाती है, तो मान लिया एक फुट तक जाता है। <clears throat> एक फुट तक पानी पौधे की जड़ खींच लेता है, कोई भी पौधा हो फसल का। जब आज आपने पानी दे दिया और पाँच दिन बाद में क्या होता है कि मिट्टी एक फ़िल्टर जैसा काम होता है। पानी देने के बाद में धीरे धीरे आज एक दिन एक इंच नीचे गया, कल दो इंच चला जाएगा, और ऐसे करता करता पानी और जड़ से पानी दूर हो जाता है। हाँ, पानी से जड़ दूर हो जाती है, जड़ से पानी दूर हो जाता है। तो क्या होता है कि उसके पानी पौधा जलने लग जाता है कि उसको पानी नहीं मिलेगा तो बड़े जलेगा। तो इसी के कारण क्या होता है कि पानी आपने एक फुट दे दिया, क्यारी से पानी पिलाया और एक फुट दिया, तो एक फुट पानी दिए आपने तो पानी तो नीचे चला गया और पौधे को मिला नहीं पाँच दिन के अंदर। और अपने बूंद बूंद का सिस्टम क्या होता है कि पानी व्यर्थ क्यों नहीं जाता है। आज अपने पानी डाला, उस टाइम एक फुट डाला है, आज अपने डाला है एक इंच पानी दिया पौधे को, यानी एक इंच पानी दे दिया आज, है? वो एक इंच या दो इंच, एक इंच पानी दिया तो वो क्या है, एक फुट तक जाएगा तो पाँच दिन, सात दिन तक पानी वो फुट फुट नीचे जाएगा। तो यह यानी कि उसकी जड़ के पानी उसको पौधे को मिलता रहेगा मिलता रहेगा। वो एक इंच पानी धीरे धीरे नीचे जाएगा और पौधे को पानी मिलता रहेगा। पहले दिया एक फुट पानी और क्यारी से लगाया तो एक फुट पानी दे दिया और पौधे से वैसे आपने पानी दिया तो क्या हुआ, एक इंच पानी दिया। एक तो बारह इंच पानी देते हैं, क्यारी से लगाते हैं और ऐसे देते हैं एक इंच। तो इसीलिए इतना फ़ायदा है पानी का। पानी की बचत ज़्यादा रहती है। पानी को हमेशा ही बूंद बूंद से सिंचित करो, जहाँ भी बालू मिट्टी ज़्यादा है, टिल्ले ज़्यादा है, और बूंद बूंद से ऐसे होता है कि ज़मीन जैसी उबड़ खाबड़ ज़मीन है, उसको कंप्यूटर नहीं करना पड़ता, प्लेन नहीं करना पड़ता, जैसे तैसे होती है वो ज़मीन को खेती कर सकता है किसान। तो ये इस चीज़ों का फ़ायदा रहता है। सोलर लगाएँ, बारह घंटा डेली चलेगा, सोलर से सप्लाई मिलेगी और डेली इसमें फुहारे चेंज करते रहो, खेती करते रहो। दलहन की खेती कोई भी हो, जीरे खेती कोई भी हो, किसी प्रकार की खेती हो, इसे करो। एक ऊपर से पानी पड़ता है तो जल्दी रोग रप्पा नहीं आता पौधे को, पौधा ज़्यादा ग्रोथ करता है। और इसके कई फ़ायदे हैं, यानी फुहारे से खेती करने का। तो भाई लोगों से निवेदन है कि थोड़ा फुहारे से खेती करें ताकि फुहारे से पानी की बचत रहती है। बाकी आपके पास ज़्यादा पानी है, व्यर्थ पानी है तो आप यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पंजाब हरियाणा में कुछ करते ही हैं, वो तो बूंद बूंद वाला सिस्टम वहाँ नहीं है और वहाँ काम भी नहीं चलता, तो पानी फालतू रहता है, वो लगाते उसी टाइप का ही है। ये राजस्थान है, राजस्थान के कुछ ज़िले ऐसे हैं, बूंद वाला ही है और फुहारे वाली खेती कर सकते हैं, ड्रिप सिस्टम से, नोजल से यूज करने पड़ते हैं। ये ज़मीन बिकाऊ है, ये अंदर मकान वगैरह है, सारी फैसिलिटी है टोटल, हर तरह के डैम बने हुए मैंने दिखा दिया आपको, किसी प्रकार का इशू नहीं है और अच्छी ज़मीन है। बीकानेर क्षेत्र में है, टॉप लोकेशन एरिया है, जनरल कैटेगरी का एरिया है। है तो बालू जी, मकान सारी फैसिलिटी बनी हुई है अंदर। मकान का मैं थोड़ा व्यू और दिखा देता हूँ। जनरल की ज़मीन है, कोई भी दे सकता है भाई, संपर्क करें दिए गए नंबर पर। ये ज़मीन है, ये मकान अंदर रहने के लिए। बस।